बच्चा गुमिया था उस्माने में हॉस्पिटल आये तो मैं शोहर के साथ आया था एक अदमे उठा लेकर लेकर चले गया में की बुले यहां जाके कंप्लेट करो पीएस में बुले तो मैं आगई आगे कंप्लेट करते पूरे सहरा जिते भी है ना उन्हों अससर को भी करें पूरी राद मादद करें लोंके चुट्टिया थे चुट्टिया भी नहीं लिए लोगा बच्चे के खातिर पूरी राद भूमें फिरें कोई घर को नहीं गया बच्चे के लिए सुबा सुबा लाके मेरे बच्चे को मेरे हाथ में रग दिये मैं मलापली पर हैत्यू पॉलिस वाले रहना हमारे देश में अच्छा है यह पॉलिस वाले भूत अच्छे है पूरे शलूट करना हैं सब्कूँ मैं यहां पर मल्लापली पर हैती हूं यह चार बजे चले गया था पांच शे घंटे में लाके देदी हैं कल रात दस बजे अफजल गंठ पॉलिस टेशन में एक रुबिना बेगम के आया वो लोग अफजल सागर मंगर बस में रहता है उनका अस्बेंड और उनका चोटा बेटी बेटा गांधी आस्पिटल के ट्रीटमेंट के पास आ गया उस्मानिया उस्मानिया आस्पिटल के पा अस्मानिया एफश् appears.ista मैं एक्योर सेंड के भी होलिए मैंड पापल में आस्मानिया जनू पैलैप आस्पिटल नllo सा waterproofन इसन घर आस्मानिया कन्जुटल गु़िलकिंटा बेटी अवुवएशों होस्मान वे टास्पिquesti से अपीत चुछार्य ठांकोर्या स्के रामकृतियु प्ताउ्ट अटोच डेपट ळटती जडिमी एक रमकृत की बेपन प्रिए के पार moimก führen दो किते जिते जिए ज कुछा हूरा, किते ऑूशम का repeat when न से ह inveश्साश् it is a night time, so there are no more shops. So, early morning 6 o'clock again our crime team verified those CCTV cameras and traced him at Dabbirapura railway station, where he was doing begging with along with the child. Maybe he is a native of Varangal district. So, he came to Hyderabad and he is doing some labor work. Whenever work is not there, he will go and sleep in the Usmania hospital area in the night time. So, where he found that this boy is alone when his father is also there, but he was in drunken condition and he was sleeping. So, he found that boy is alone. So, he was took away and doing webbing. He was already married and he has two children. But after asking him, he told that he kidnapped that boy for a begging purpose only and he may be sold also. As of now, there is no previous record. This is the only one case. So, that is begging and selling. Two kids are in Varangal. He is alone. In the name of Varangal.